जय हिंद दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का और जो teacher मेरे इस वीडियो में शामिल हुए हैं उन सभी का भी बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे ग्यारह हज़ार अंठानवे पदों पर प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती जनजाति कार्य विभाग से ली जा रही है, जिसमें अपलोडिंग की प्रोसेस स्टार्ट होने वाली है। दोस्तों जानते हैं इस वीडियो के बारे में पूरी जानकारी। दोस्तों अगर चैनल में आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि अगला वीडियो, अगली नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। पंद्रह हज़ार पाँच सौ सत्ताईस पदों की टोटल भर्ती रहेगी, जिसमें से स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा सात हज़ार चार सौ उनतीस पद रहेंगे। स्कूल शिक्षा विभाग के बाद का जनजाति कार्य विभाग ने भी प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए जिलेवार रोस्टर जारी किया है। जनजाति कार्य विभाग तिरतालीस जिलों की स्कूल के सूची के लिए ग्यारह हज़ार अंठानवे पदों पर भर्ती करेगा। इनमें से सत्ताईस सौ नब्बे अतिथि शिक्षकों के लिए रिजर्व रहेंगे और आठ हज़ार तीन सौ आठ पद सामान्य कैंडिडेट के लिए रिजर्व रहेंगे। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी, बस अंत तक बने रहें तो सारी जानकारी आपको मैं एक एक करके सारी जानकारी दूंगा। इंदौर, भोपाल और कुछ ज़िलों में अभी तक मामूली सी वैकेंसी निकाल कर के अभी तक नोटिफिकेशन जारी किया है, लेकिन आने वाले समय में शायद हो सकता है इसमें कुछ बदलाव हो सके। इसके अलावा जैसे मंडला ग्यारह सौ पचपन, डिंडोरी एक हज़ार इकसठ, धार आठ सौ उनसत्तर, अलीराजपुर तेरह सौ उनासी, झाबुआ सत्रह सौ इकहत्तर, बड़वानी सत्रह सौ नौ, शहडोल पाँच सौ इक्यावन और खरगोन में पाँच सौ इकहत्तर टोटल पोस्ट रहेगी। इसके बाद में जानते हैं हम T R C dot M P online dot government dot in ये वेबसाइट रहेगी जहाँ पर अपलोडिंग की प्रोसेस होगी। दोस्तों मैं आपसे बताना चाहूँगा, इससे पहले का एक वीडियो मेरा डला हुआ है पोर्टल के ऊपर ही, जिसमें पूरी मैंने प्रोसेसिंग बताई है कैसे कैसे डॉक्यूमेंट को अपलोड करते हैं। इसकी पूरी जानकारी मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हैं, उसमें आप जा कर के देख सकते हैं। आइए जानते हैं दोस्तों दोनों विभागों की अलग अलग भर्तियों के बारे में। यहाँ पर है जनजाति कार्य विभाग में के अंतर्गत जो खाली पद है उसकी पूरी जानकारी। अनारक्षित पद के लिए है सात सौ पच्चीस पोस्ट, एस सी के लिए रहेगी पाँच सौ अट्ठारह, एस टी के सबसे ज़्यादा पद हैं छः हज़ार छियासठ, ओ बी सी के लिए आठ सौ सतहत्तर, ई डब्ल्यू एस के लिए एक सौ बाईस पोस्ट आपकी रखी गई है। दोनों विभाग में अलग अलग सारी जानकारियाँ दी गई है। अनारक्षित पद बाईस सौ बत्तीस, एस सी के लिए चौदह सौ चौंसठ, एस टी के लिए सात हज़ार पाँच सौ बासठ, ओ बी सी के लिए दो हज़ार अट्ठाईस और ई डब्ल्यू एस के लिए पाँच सौ पंचानवे। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, चार हज़ार छः सौ छियालीस पद ये अतिथि शिक्षक के लिए रिजर्व रखे गए हैं और रिजर्व पद के बाद में तेरह हज़ार आठ सौ इक्यासी दोनों विभागों में दोनों विभागों में तेरह हज़ार आठ सौ इक्यासी पद जनरल कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व रखे गए हैं। दोस्तों इसके बाद में एक खास निर्देश पढ़ लेते हैं। अतिथि शिक्षकों को, को पच्चीस परसेंट रिजर्व सीट पर रखा गया है। अतिथि शिक्षक आरक्षक पदों की पूर्ति नहीं होने पर रिक्त पदों पर अन्य विद्यार्थी द्वारा भरा जाएगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने जो और आपके teachers दोस्तों को इस वीडियो की लिंक शेयर करके ज़रूर अपडेट करें ताकि कोई जानकारी से वंचित ना रह सके। दोस्तों धन्यवाद।